हेलो एवरीवन, आज से मैं एक सीरीज़ शुरू करने जा रही हूँ जिसमें मैं सिर्फ एक ही वर्ड लूँगी English का, जो थोड़ा अनकॉमन भी होगा और उसी के बारे में डिटेल आपको बताऊँगी। जैसे उसका वो कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, उसकी meaning क्या है, उसका यूज़ क्या है, इस तरह की इंफॉर्मेशन। तो आज का हमारा पहला वर्ड है indulgent. Indulgent, I N D U L G E N T, indulgent. Pronunciation है इसकी indulgent. Part of the speech, English का कौन सा पार्ट है ये? इसे ADJECTIVE, ADJECTIVE है ये। और इसका meaning क्या है? हिंदी में दयालु और क्षमाशील। In English इसके दूसरे मीनिंग्स हैं kind, being favourably inclined. कोई आपकी तरफ दयालु हो, कोई आपकी तरफ फेवर कर रहा हो तो उसको indulgent कहेंगे। इसके similar words भी हैं compassionate एंड tolerant. दो similar words हैं compassionate और tolerant. और क्योंकि ये दयालु है तो इसका opposite word क्या होगा? जो आपको कंसिडरेट ना हो यानी कि inconsiderate, जो टॉलरेट ना करे यानी कि intolerant. Example में इसका सेंटेंस होगा, there are many indulgent people in the world. बहुत सारे लोग indulgent हैं। या आप जैसे कभी ग्रुप में किसी से बात कर रहे हैं और आपकी बात को किसी ने बहुत अच्छे से सपोर्ट कर दिया है तो आप कह सकते हैं कि he behaved indulgently towards me in that discussion. इस तरह से भी आप कह सकते हैं। तो कोई भी आपको फेवर करे तो आप उसके लिए indulgent यूज़ कर सकते हैं। Thank you.